आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है the dentition in rabbit is heterodont and option number one is polyphyodont, diphyodont, acrodont और मोनोफायोडोंट। अब देखो heterodont dentition कौन सा होता है? सिंपल है, जब किसी ऑर्गेनिज्म में हमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीथ देखने को मिलते हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ टीथ्स, तो उस डेंटिशन को हम क्या कहते हैं? heterodont, यानी कि इंसीजर्स हो गया, कैनाइंस हो गए, ठीक है, प्रीमोलार्स एंड मोलार्स। अब अपने rabbit के अंदर कैनाइंस तो एब्सेंट होते हैं, लेकिन हमें इंसीजर्स, प्रीमोलार्स एंड मोलार्स देखने को मिलते हैं। एक डेंटिशन होता है अपना heterodont, इसी से रिलेटेड होता है एक अपना क्या, होमोडोंट। होमोडोंट के केस में क्या होगा, उसका अपोजिट, यानी कि वहाँ पे सिर्फ वन और we can say single type of teeth होते हैं। ओके, तो ये हो गया heterodont और होमोडोंट में डिफरेंशिएशन। अब आते हैं हम ऑप्शंस में। सबसे पहले कह रहा है कि पॉलीफायोडोंट। अब देखो यहाँ पे जो क्लासिफिकेशन है किसका, पॉलीफायोडोंट का, डायफायोडोंट का और मोनोफायोडोंट का, ये किसके बेसिस पे है, इनके रिप्लेसमेंट के बेसिस पे, ठीक है। यानी कि ऑर्गेनिजम्स की पूरे लाइफ साइकिल में कितने सेट्स ऑफ टीथ देखने को मिलते हैं। जैसे कि मोनोफायोडोंट हो गया तो यहाँ पे टीथ्स एक बार भी रिप्लेस नहीं होते और यहाँ पे सिर्फ वन सेट देखने को मिलता है of teeths during life cycle, ठीक है, वन सेट ऑफ टीथ और ड्यूरिंग कह सकते हैं होल लाइफ साइकिल। आते हैं हम डायफायोडोंट पे, तो di means two, that means यहाँ पे क्या होगा, हमें दो सेट्स देखने को मिलेंगे of teeth during whole life cycle. First में दे रखा है पॉली, तो पॉली मतलब होता है मल्टीपल टाइम्स, तो यहाँ पे मोर देन टू कह सकते हैं, और फोर फाइव या जितना भी टाइम हो सकता है अपीयर करेगा वो सब किस में आ जाएगा, पॉलीफायोडोंट में आ जाएगा। यहाँ पे आप सिर्फ लिख दो क्या, more than two. Okay, third option हमें दे रखा है एक्रोडोंट, तो ये किस बेसिस पे क्लासिफिकेशन है, अपने टीथ्स जॉ बोन से कैसे अटैच्ड है, यानी कि अटैचमेंट के बेसिस पे। एक्रोडोंट वो टीथ्स होते हैं जो हमारे जॉ बोन की सिर्फ सरफेस से अटैच्ड होते हैं, ठीक है, ये अटैच्ड होते हैं किससे, to the surface of jaw bone. और ये टीथ्स अपने अकर करते हैं किसके अंदर, शार्क्स के अंदर और फ्रॉक्स के अंदर। तो ये वाला ऑप्शन अपना इनकरेक्ट हो जाएगा। ओके, अगर अटैचमेंट के बेसिस पे देखें तो rabbit के अंदर अपना अकर करता है कौन सा, थेकोडोंट। ओके, थेकोडोंट, थेकोडोंट अपने जो होते हैं ये पूरा एम्बेडेड होते हैं जॉ बोन के अंदर, एम्बेडेड होते हैं इन जॉ बोन और ये हमारे प्रेजेंट होते हैं मैमल्स में, और rabbit भी अपना क्या है, एक मैमल है, इसके लिए उसके अंदर थेकोडोंट मिलेगा on the basis of attachment. On the basis of succession अपने जो डिफियोडोंट टीथ्स होते हैं वो हमें देखने को मिलते हैं rabbit के अंदर, क्योंकि ये भी जो है अपने डिफियोडोंट करेक्टरिस्टिक्स हैं किसके, मैमल्स के, इसलिए अपना rabbit जो है मैमल है तो उसके अंदर हमें ये देखने को मिलेगा। ठीक है, पॉलीफाइडोंट वगैरह जो होते हैं ये हमें देखने को मिलता है कि इसमें फिशेज में, एम्फीबियंस में और रेप्टाइल्स में। मोनोफाइडोंट जो होता है ये हमें देखने को मिलता है कुछ मोल्स में, मोल्स हो गए, मार्सुपियल्स हो गए, ओके। और अपना जो प्लेटिपस होता है, प्लेटिपस एक मैमल है लेकिन वो क्या है कि यहाँ पे एक्सेप्शन है, उसमें भी हमें देखने को मिलता है। और टूथेड वेल्स जो होती हैं उसमें भी हमें देखने को मिलता है, लेकिन मोस्ट ऑफ द मैमल्स में क्या होगा, डाइफायोडोंट। ओके, तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है यहाँ पे अपना correct choice. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।